इसके पूर्व के वीडियो में आपने हाइड्रोजन के विषय में विस्तार से जाना है। आपने हाइड्रोजन की आवर्त सारणी में स्थिति जानी, हाइड्रोजन की प्राप्ति के विषय में जाना, आपने ये भी जाना कि डाई हाइड्रोजन को किस प्रकार से बनाया जाता है। इसके अलावा आपने हाइड्रोजन के भौतिक तथा रासायनिक गुणों को भी जाना। साथ ही साथ आपने हाइड्रोजन के विभिन्न हाइड्राइडों के प्रकार तथा उनके गुणों के विषय में भी जाना है। आइए अब हम हाइड्रोजन के कुछ महत्वपूर्ण यौगिक यानी कि जल तथा हाइड्रोजन परऑक्साइड के विषय में जानते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं जल की। जैसे कि आप जानते हैं, जल ही जीवन है। जल के बिना जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती। हमारे शरीर का, या हम कहें कि सभी सजीवों के शरीर का बहुत बड़ा भाग जल के द्वारा ही निर्मित होता है। यदि मनुष्य की बात करें तो मनुष्य के शरीर का लगभग पैंसठ प्रतिशत भाग जल का ही बना होता है। इसी तरह से कुछ पादपों जैसे कि कैक्टस, इनके शरीर का तो लगभग पंचानवे प्रतिशत भाग जल से ही निर्मित होता है। इतना ही नहीं, जल बहुत अच्छा विलायक भी है और यही कारण है कि सजीवों यानी कि जंतुओं तथा पादपों के शरीर में होने वाली बहुत सी जो चयापचयी क्रियाएं हैं वो जल के विषय में ही, जल के द्वारा ही संपन्न हो पाती हैं, क्योंकि सारे जो ये पदार्थ होते हैं उनको जल घोल लेता है और जिसकी वजह से इसका एक स्थान से दूसरे स्थान पर गमन हो पाता है और इस तरह से ये चयापचयी क्रियाएं संपन्न हो पाती हैं। ये तो आप जानते ही हैं कि पूरी पृथ्वी की सतह का लगभग इकहत्तर प्रतिशत भाग जल से बना हुआ है, जल से आच्छादित है। लेकिन ये जो इकहत्तर प्रतिशत जल है उसका वितरण पूरी पृथ्वी में एक समान नहीं है, इनका वितरण भिन्न-भिन्न है। साथ ही साथ यह जो जल है वह भिन्न-भिन्न प्रकार के स्रोतों में उपलब्ध है। अब हम ये भी कह सकते हैं कि इकहत्तर प्रतिशत जल से आच्छादित होने के बावजूद भी हम जानते हैं कि पृथ्वी में जल संकट है, क्योंकि ये जो इकहत्तर प्रतिशत जल है ये पूरा का पूरा पेयजल नहीं है। इस पूरे जल का केवल दो दशमलव पाँच प्रतिशत जल ही पेयजल है, लेकिन उसमें से भी हमें जो पीने के लिए उपलब्ध हो पाता है उसकी मात्रा या उसका प्रतिशत केवल शून्य दशमलव पाँच प्रतिशत है।
और ये जो कम जल है वह भी धीरे-धीरे प्रदूषित होता जा रहा है। इसी वजह से हम कह रहे हैं कि जल संकट है और इसलिए हम सभी का कर्तव्य है कि हम जल को संरक्षित करें। यदि हम पृथ्वी में जल के वितरण की बात करें तो आप देख सकते हैं कि पूरे जो इकहत्तर प्रतिशत जल है उस पूरे जल का लगभग संतानवे दशमलव तीन तीन प्रतिशत भाग तो केवल महासागरों में उपस्थित है। और आप जानते हैं कि जो महासागरों का जल होता है वह काफ़ी लवण युक्त होता है और इसीलिए इसे हम सीधे पीने के लिए उपयोग नहीं कर सकते हैं। इसके बाद लगभग शून्य दशमलव शून्य शून्य आठ प्रतिशत जल यह जो है वह खारी जल की जो झीलें होती हैं, जो इनका जल भी लवण युक्त होता है, खारी होता है, साल्ट युक्त होता है, इसलिए ये भी पीने योग्य नहीं होती हैं। इसके अलावा जो कुछ जल होता है वह अंतःस्थलीय समुद्र के रूप में उपस्थित होता है। अंतरस्थलीय जो समुद्र है या जिसे हम कहेंगे वो, वो समुद्र का ही भाग होता है, लेकिन वो चारों तरफ से लगभग कुछ हिस्सा छोड़कर ये बहुत बड़े चारों तरफ से यह स्थल से घिरा हुआ होता है और एक पतली नहर के द्वारा ये समुद्र से जुड़ा हुआ होता है और यहाँ का जो पानी है वह भी काफ़ी खारा होता है। इसके अलावा हम कहें जो ग्लेशियर या ध्रुवीय जल होता है जो कि ग्लेशियर के रूप में मौजूद होते हैं, इसका प्रतिशत होता है यह दो दशमलव शून्य चार प्रतिशत, यानी कि पूरे जो इकहत्तर प्रतिशत जल है उसका यह दो दशमलव शून्य चार प्रतिशत जल होता है और यह भी हमें सीधे-सीधे या कहें आसानी से पीने के लिए उपलब्ध नहीं है। इसके बाद है भौम जल या जिसे हम ग्राउंड वाटर कहते हैं, जिसे आप बोरिंग के द्वारा, हैंडपंप के द्वारा जिसे आप पीने के लिए उपयोग करते हैं। इसके अलावा कुछ मीठे जल की झीलें भी होती हैं जिनमें भी जल पाया जाता है और इनका प्रतिशत होता है लगभग शून्य दशमलव शून्य नौ प्रतिशत। इसके अलावा जो मृदा में आप जानते हैं मृदा में भी जल की मात्रा होती है, तो जिसे हम मृदा जल कहते हैं इसका प्रतिशत होता है शून्य दशमलव शून्य शून्य पाँच प्रतिशत। और इसके अलावा एटमॉस्फेयर में जो वातावरण है उसमें भी आर्द्रता के रूप में भी जल उपस्थित होता है और इसका जो इसकी मात्रा होती है या इसका प्रतिशत होता है बहुत ही कम होता है, ये शून्य दशमलव शून्य शून्य एक प्रतिशत है। तो इस तरह से हम देखें कि जो पूरा इकहत्तर प्रतिशत जल है उसमें से लगभग दो दशमलव पाँच प्रतिशत जल ही होता है जो पीने योग्य है। लेकिन जिस तरह से हम कहें कुछ जल ग्लेशियर का जल वह भी शुद्ध होता है, वह भी पीने के लिए उपयोग किया जा सकता है, लेकिन वह हमें सीधे उपलब्ध नहीं होता है। तो इस तरह से हम कहें कि इसमें का केवल शून्य दशमलव पाँच प्रतिशत जल ही है जो पीने योग्य होता है।
आइए अब हम जल के कुछ भौतिक गुणों को जानें। यदि हम जल के भौतिक गुणों को देखें तो जो शुद्ध जल होता है, हम जानते हैं वह रंगहीन, गंधहीन तथा स्वादहीन होता है और देखने में आप देखें कि बिल्कुल ट्रांसपेरेंट या पारदर्शक हमें दिखाई देता है। लेकिन यदि हम इसके आणविक द्रव्यमान को देखें तो हम जानते हैं कि इसका आणविक द्रव्यमान अठारह दशमलव शून्य एक पाँच ग्राम पर मोल होता है, यानी कि इसके एक मोल का जो द्रव्यमान होता है वह 18, ये जिसे सामान्य रूप से हम 18 ग्राम कहते हैं। इसके अलावा हम देख जानते हैं कि इसका गलनांक या हिमांक बिंदु है वह है 273 केल्विन या जिसे हम 0 डिग्री सेंटीग्रेड कहते हैं। इसके अलावा इसका क्वथनांक होता है यहाँ पर 100 डिग्री सेंटीग्रेड या 373 केल्विन। फिर इसके बाद हम देखें कि इनकी विरचन एंथैल्पी, इसकी विरचन एंथैल्पी काफ़ी अधिक होती है, यह होती है दो सौ पचासी दशमलव नौ किलो जूल पर मोल, यानी कि जब हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर जल बनता है तो इतनी ऊष्मा दो सौ पचासी दशमलव नौ किलो जूल ऊष्मा बाहर निकलती है। साथ ही साथ इसकी जो वाष्पन एंथैल्पी है जो कि हम लेंगे 373 केल्विन पर, 373 केल्विन पर इसकी जो वाष्पन एंथैल्पी है वह चालीस दशमलव छः छः किलो जूल पर मोल होती है। इसी तरह से इनकी संलयन एंथैल्पी, इसका मान भी आप देखें अधिक होता है, या फ्यूजन एंथैल्पी जिसे हम कहते हैं, यह होता है 6.01 किलो जूल पर मोल। इसके अलावा जो हम घनत्व की बात करें वह हमें दो सौ अंठानवे केल्विन पर यदि हम लें तो दो सौ अंठानवे केल्विन पर इसका घनत्व 1 ग्राम घन सेंटीमीटर होता है। और साथ ही साथ हम कहें कि जो इसका उच्चतम घनत्व है वो हमें 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्राप्त होता है। और इस समय, चूँकि इस समय इसका घनत्व अधिकतम होता है तो यहाँ पर इस समय आयतन जो होता है वह इसका न्यूनतम होता है। साथ ही साथ हम देखें कि इसमें श्यानता भी पाई जाती है और श्यानता काफ़ी कम है। आप देखते हैं कि जल है काफ़ी आसानी से फ्लो कर जाता है और इसकी श्यानता होती है शून्य दशमलव आठ नौ शून्य तीन प्रतिशत। साथ ही साथ यहाँ पर हम देखें इसका परावैद्युतांक डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट, इसका मान भी होता है यदि, अ, 78.39, अ, लेकिन इसे सामान्य तौर पर हम 80 कहते हैं। और ये जो डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का उच्चतम मान है यह भी इसके, अ, यूनिवर्सल विलायक होने के या बहुत अच्छे विलायक होने, अ, का की वजह होती है। और क्योंकि यह जो गुण होता है इसकी वजह से कोई भी यौगिक जब इसमें घोला जाता है तो उस यौगिक में जो उनके परमाणुओं के मध्य जो बंध होते हैं उनको वह 80 गुना कमजोर कर देता है, जिसकी वजह से ये बंध आसानी से टूट जाते हैं और जल में विलय हो जाते हैं। और यही, यही वजह है कि ये बहुत अच्छा विलायक होता है। इसके अलावा हम देखें कि इनकी विद्युत चालकता, क्योंकि हम जानते हैं जो शुद्ध जल है उसका आयनन बहुत ही कम होता है, यानी कि जो हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्सिल आयनों में बहुत ही कम टूटता है और इसीलिए इनकी जो, उम, सामान्य, अ, चालकता होती है, अ, वह काफ़ी कम होती है और यह होती है फ-, पाँच दशमलव सात एक शून्य की घात ऋण आठ पर ओम पर सेंटीमीटर। और इसके लिए ये जो तापमान होता है वो होता है, अ, 295 केल्विन पर। तो इस, अ, पर इसकी जो चालकता होती है, अ, इनकी चालकता काफ़ी कम होती है क्योंकि शुद्ध जल का आयनन, अ, काफ़ी कम होता है। इसके अलावा हम देखें इनके, अ, जो, जो बहुत से गुण हैं, जैसे कि, अ, इनके, अ, द्रव अवस्था में जो इनके, अ, हिमांक है, तो हिमांक का जो मान है वो काफ़ी अधिक होता है। साथ ही साथ यहाँ पर इसके क्वथनांक का मान भी अधिक है, इसकी वाष्पन की ऊष्मा भी काफ़ी अधिक होती है और साथ ही साथ इनकी जो फ्यूज़न एंथैल्पी है जो, अ, वह भी काफ़ी अधिक होती है। और इन सब की वजह है, अ, वो वजह होती है इनके अणुओं के मध्य हाइड्रोजन बंध, अंतर अणुक हाइड्रोजन बंध का पाया जाना। यदि हम, अ, इसी, अ, समूह के ऑक्सीजन के, अ, से जुड़े हुए अन्य यौगिकों की बात करें, जैसे हम एच टू एस की बात करें या एच टू एस सी की बात करें, तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जल के लिए इन सब के इसके हिमांक, क्वथनांक, वाष्पन की ऊष्मा तथा फ्यूजन एंथैल्पी या संलयन ऊष्मा का मान अधिक होता है। और इसके पीछे कारण है इसके अणुओं के मध्य हाइड्रोजन बंध का पाया जाना। इसके अलावा भी जब हम, अ, अन्य, अ, यौगिकों के समान अणुभार वाले सम, अन्य यौगिकों से या अन्य द्रवों से इसकी तुलना करते हैं तो हमें कुछ गुण जैसे कि, अ, विशिष्ट ऊष्मा, इसकी विशिष्ट ऊष्मा काफ़ी अधिक होती है। साथ ही साथ इनकी जो तापीय चालकता होती है वह भी काफ़ी उच्च होती है। इसके पृष्ठ तनाव का मान भी काफ़ी उच्च होता है और साथ ही साथ इसकी जो, अ, द्विध्रुव आघूर्ण का मान है वह भी अधिक होता है। और जैसे कि मैंने पहले बताया इनके डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट यानी कि परावैद्युतांक का मान भी बहुत अधिक होता है।
और इन विशेष मानों की वजह से, इन विशेष गुणों की वजह से ही जो जल है वह अन्य द्रवों की तुलना में अधिक महत्वपूर्ण होता है। हम जानते हैं कि जो जल की उच्च वाष्पन ऊष्मा होती है, साथ ही साथ इसकी जो उच्च ऊष्माधारिता होती है, इसकी वजह से जब सूर्य से आने वाले जो हीट है, ऊष्मा को है, ये बहुत अधिक ऊष्मा जब ग्रहण कर लेता है, उसके बाद भी इसके तापमान में बहुत ज़्यादा वृद्धि नहीं होती है। यदि हम लैंड, स्थल और जल की बात करें, यदि हम नदी के किनारे पर देखें तो वहाँ पर भूमि जो होती है वह सूर्य की ताप लेकर बहुत जल्दी गर्म हो जाती है, जबकि जो जल है वह उसके कंपेयर में काफ़ी देर बाद गर्म होता है, क्योंकि इसकी ऊष्माधारिता अधिक है। इसके एक निश्चित आयतन के तापमान को बढ़ाने के लिए हमें अधिक हीट उसमें दे, उसको देनी पड़ती है। यही वजह है कि ये बहुत अधिक हीट को एब्जॉर्ब कर लेता है और उससे उसका तापमान उतना नहीं बढ़ पाता। और यही वजह है कि यह जो जलवायु या वातावरण के तापमान को सामान्य बनाए रखने के लिए आवश्यक होता है, क्योंकि जो भूमि है बहुत जल्दी गर्म भी हो जाती है और बहुत जल्दी ठंडी भी हो जाती है, जबकि जल जो है वह देर से गर्म होता है और ठंडा भी देर से ही होता है। और इसकी वजह है कि यह जलवायु या तापमान को सामान्य बनाए रखता है। साथ ही साथ हमारे शरीर के तापमान को भी सामान्य रखने में इसका योगदान है। इसके अलावा हम देखें कि जंतुओं तथा पादपों में होने वाली बहुत सी जो उपापचयी क्रियाएं हैं उनके लिए ये बहुत अच्छा विलायक होता है और इसके लिए यह सजीवों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। यहाँ पर हम बता दें कि जो जल है वह ध्रुवीय अणुओं के साथ हाइड्रोजन बंध बनाता है, जिसमें भी, क्योंकि जल एक ध्रुवीय अणु है, हम जानेंगे कि जो जल है उसमें ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज होता है और हाइड्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज होता है। यदि हम ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की तुलना करें तो ऑक्सीजन बहुत अधिक इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, इसकी जो ऋण विद्युतता होती है वह फ्लोरीन के बाद दूसरे नंबर पर होती है और इसीलिए यह जो हाइड्रोजन ऑक्सीजन के बीच के इलेक्ट्रॉन जोड़ों को अपनी ओर खींच लेता है, जिसकी वजह से ये जो संरचना है, जल की संरचना है, यह काफ़ी ध्रुवीय हो जाती है। और चूंकि यह ध्रुवीय है इसलिए यह ध्रुवीय अणुओं के साथ बंध बनाता है और इसकी वजह से आयनिक कंपाउंड तो इसमें घुल ही जाते हैं, क्योंकि आयनिक यौगिक, क्योंकि इसका परावैद्युतांक का मान अधिक होता है, इसलिए जैसे ही कोई आयनिक यौगिक इसमें विलय किया जाता है, घोला जाता है, तो आयनिक यौगिक तुरंत अपने आयनों में टूट जाते हैं। लेकिन जो सहसंयोजक यौगिक होते हैं वो भी इनके साथ हाइड्रोजन बंध बनाने की वजह से आसानी से घुल जाते हैं। जैसे कि हम जानते हैं अल्कोहल, ग्लिसरॉल तथा कुछ कार्बोहाइड्रेट भी। जैसे आपने देखा होगा कि ग्लूकोज है, शर्करा है, ये बड़ी आसानी से जल में घुल जाते हैं, जबकि ये कार्बनिक कंपाउंड है, यानी कि इनके परमाणुओं के मध्य सहसंयोजक बंध पाया जाता है। तो यही कारण है कि जल एक उत्तम विलायक है। यह आयनिक कंपाउंड, ध्रुवीय कंपाउंड को तो अपने में घोल ही लेता है, ऐसे अध्रुवीय कंपाउंड को भी अपने में घोल लेता है जो कि इसके साथ हाइड्रोजन बंध बनाते हैं। तो इस तरह से हम देखें कि ये जल के ये सारे गुण हैं जो जल को महत्वपूर्ण बनाते हैं। आइए अब हम जानते हैं जल की संरचना। गैसीय प्रावस्था में जो जल की संरचना होती है, क्योंकि गैसीय प्रावस्था में जल के अणु अलग-अलग होते हैं, इस समय इनकी जो संरचना होती है वो बैंड या बंकित होती है, क्योंकि हम जानते हैं कि, कि इसमें जो इसके अणु हैं वो बिल्कुल एक दूसरे से अलग-अलग होते हैं। यदि हम इसकी संरचना देखें तो आप देखेंगे कि जो जल की संरचना है उसमें ऑक्सीजन है तथा इससे जुड़े हुए दो हाइड्रोजन हैं, तथा क्योंकि इसमें जो संकरण होता है वह sp3 प्रकार का होता है, इसलिए जल की ज्यामिति जो है वह चतुष्फलकीय होती है। लेकिन यहाँ पर दो ही बंध ये इसके बनते हैं, जो अतिव्यापन होता है वह दो ही हाइड्रोजन के साथ होता है, जबकि इसके जो दो जोड़े लोन पेयर हैं ये बंध बनाने में भाग नहीं लेते हैं और इसकी वजह से इसकी जो संरचना होती है वह चतुष्फलकीय नहीं होती, बल्कि यह बैंड वी शेप या जिसे हम बंकित कहते हैं वैसी हो जाती है। और साथ ही साथ हम देखें कि यहाँ पर जो हाइड्रोजन ऑक्सीजन हाइड्रोजन के बीच जो आबंध कोण है उसका मान हो जाता है 104.5 डिग्री का, क्योंकि यहाँ पर ऊपर दो लोन पेयर उपस्थित होते हैं और हमने जाना है VSEPR theory में कि जो लोन पेयर है और जो बॉन्ड पेयर है उनके बीच तो रिपल्सन होता ही है, लोन पेयर लोन पेयर के बीच बहुत अधिक रिपल्सन होता है। तो यहाँ पर दो लोन पेयर लोन पेयर के बीच रिपल्सन है, इसकी वजह से जो नीचे वाले जो बंध होते हैं वो और नीचे की तरफ झुक जाते हैं और इस तरह से इसकी संरचना वी शेप्ड हो जाती है। साथ ही साथ हम यहाँ पर देखें चूंकि ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है इसलिए इस पर कुछ ऋणावेश होता है, जबकि जो दोनों हाइड्रोजन हैं उन पर धनावेश पाया जाता है और यही वजह है कि ये जो जल का अणु है वो बहुत अधिक ध्रुवीय होता है। जैसे कि आप जानते हैं कि जल तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है, यानी कि गैस, द्रव तथा ठोस।
और जल का जो ठोस रूप है वह होता है बर्फ, और यह एक क्रिस्टलीय संरचना रखता है। क्रिस्टलीय ठोस वे ठोस होते हैं जिनकी एक निश्चित ज्यामितीय संरचना होती है, लेकिन जो बर्फ की संरचना है वह क्रिस्टलीय तो होती है, लेकिन एक निश्चित संरचना इसकी नहीं होती है। अलग-अलग दाब तथा अलग-अलग ताप की कंडीशन में यह भिन्न-भिन्न क्रिस्टलीय संरचनाओं में पाया जाता है। जैसे कि सामान्य वायुमंडलीय दाब पर इसकी जो क्रिस्टलीय संरचना होती है, इसमें जो इसका क्रिस्टलीय लैटिस होता है वह एच सी पी के रूप में पाया जाता है, या जिसे हम कहते हैं षटकोणीय रूप, या जिसे हम कहते हैं हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग, ये इसकी लैटिस की संरचना होती है। दूसरी ओर यदि तापमान न्यून कर दिया जाए तो यह क्यूबिक क्लोज पैकिंग CCP संरचना प्राप्त कर लेता है। इतना ही नहीं, यदि तापमान और दाब की अलग-अलग कंडीशन रखी जाए तो बर्फ और भी अधिक भिन्न-भिन्न क्रिस्टलीय संरचनाएं प्रदर्शित करता है। इसके अलावा आपने देखा होगा कि यदि हम बर्फ के टुकड़े को जल के ऊपर रखें तो यह जल के ऊपर तैरता है, क्योंकि इसका घनत्व जल की तुलना में कम होता है। और इस गुण का भी जैवमंडल में बहुत अधिक महत्व है, क्योंकि हम जानते हैं जब ठंड के दिनों में जो ठंडे प्रदेशों की झीलें होती हैं उनकी जो ऊपरी सतह का जल होता है जब वह जम जाता है तो यह जल के ऊपर ही तैरता रहता है, और इस तरह यह अंदर वाले जल के लिए एक ऊष्मारोधी परत के रूप में कार्य करता है। और इस तरह से ना तो बाहर का जो आ, कम तापमान है या कम ऊष्मा है वह उसकी वजह से अंदर का तापमान कम नहीं हो पाता, और साथ ही साथ जो अंदर जितनी ऊष्मा है वह बाहर भी नहीं जा पाती, और इसलिए जो अंदर का तापमान है वह अधिक बना रहता है। और यही वजह है कि जो जल है अंदर का जम नहीं पाता, वो द्रव अवस्था में ही रहता है, पानी के रूप में ही रहता है, और इसलिए उसमें रहने वाले जलीय जीव आसानी से अपना जीवन यापन कर पाते हैं। और इस तरह से जो अति माइनस से भी कम जो न्यूनतम तापमान होते हैं उसमें ये अपना जीवन चला पाते हैं। अब यहाँ पर हम देखते हैं बर्फ की संरचना। तो यहाँ पर हम बता दें क्योंकि बर्फ की जो संरचना है वह त्रिविम होती है, थ्री डी स्ट्रक्चर इसका होता है, और यह क्रिस्टलीय ठोस के रूप में पाया जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर देखा गया है जब हम एक्स किरणों के द्वारा इसकी संरचना का पता लगाते हैं, परीक्षण करते हैं, तो यहाँ पर देखते हैं कि जो बर्फ है उसके क्रिस्टल में प्रत्येक ऑक्सीजन परमाणु चार अन्य हाइड्रोजन परमाणुओं से घिरा हुआ होता है और इस तरह से ये जो संरचना बनती है वह चतुष्फलकीय होती है। और इस तरह यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो चतुष्फलकीय संरचना बन रही है जिसमें कि एक ऑक्सीजन चार हाइड्रोजन से घिरा हुआ है, उसमें ऑक्सीजन से जुड़े हुए जो दो हाइड्रोजन हैं वो तो सिग्मा बंध के द्वारा जुड़े होते हैं, जबकि बाकी के दो हाइड्रोजन हैं वह वे दूसरे जल के अणुओं से हाइड्रोजन बंध के द्वारा जुड़े होते हैं। और इस तरह से प्रत्येक ऑक्सीजन चार हाइड्रोजन से चतुष्फलकीय रूप से घिरा हुआ होता है। साथ ही साथ यहाँ पर जो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच की दूरी होती है वह 276 पिकोमीटर होती है। साथ ही साथ यहाँ पर ये जो संरचना बनकर तैयार होती है या जो हम कहें हाइड्रोजन बंध के कारण जो संरचना तैयार होती है वो काफ़ी बृहद छिद्रयुक्त या खुली संरचना होती है, या हम कहें एक पिंजरे के समान संरचना बनकर तैयार होती है जिसमें आयतन तो अधिक होता है लेकिन अंदर रिक्त स्थान होने की वजह से इसका घनत्व कम होता है। यदि हम जल तथा बर्फ दोनों की संरचना की तुलना करें तो हम देखेंगे कि जल जो कि द्रव अवस्था में है उसमें भी जल के अणुओं के मध्य पर्याप्त हाइड्रोजन बंध पाया जाता है, लेकिन इनकी जो ये इनकी स्थिति होती है पास-पास होती है, ये सघन होते हैं और इसीलिए इनका घनत्व अधिक होता है। जबकि जो बर्फ है उसकी संरचना में हम देखें कि ये षटकोणीय रूप से व्यवस्थित होते हैं और यहाँ पर जो इसकी जो संरचना है उसके बीच पिंजरे नुमा जो संरचना होती है उसमें आयतन अधिक होता है और बीच में रिक्त स्थान की वजह से इनमें इनका घनत्व कम पाया जाता है और यही वजह है कि बर्फ जल के ऊपर आसानी से तैरते हैं।